हेलो बच्चों, स्वागत है आप सबका ज्योग्राफी ऑनलाइन क्लासेस में। आज ऑनलाइन क्लासेस के सीरीज़ में हम क्लास ट्वेल्थ ज्योग्राफी के पार्ट वन के अंतर्गत लेसन टेन, जिसका नाम है मानव बस्तियाँ के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। और इसमें मैं आपको बता दूं, इसके पहले के जो वीडियो है उसमें मैंने महत्वपूर्ण बिंदु जो थे लेसन के उसका बनाया था, और इस वीडियो में आपको जो इस लेसन से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उनको आपके साथ लेके चलते हैं। आइए शुरू करते हैं लेसन टेन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मानव बस्तियां लेसन से। तो पहला क्वेश्चन है, कौन सा बस्ती प्रतिरूप सड़कों व नदियों के किनारे विकसित होता है? इसका आंसर है रैखिक प्रतिरूप। दूसरा है, 2006 के आरंभ में भारत में कितने 10 लाख से अधिक जनसंख्या वाले महानगर थे? 41 आंसर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार की बस्ती प्रतिरूप झीलों व तालाबों के इर्द गिर्द विकसित होती है? गोलाकार बस्ती प्रतिरूप। इसका तात्पर्य यह है कि ऐसी आ, कौन सी बस्ती है जो तालाबों के आसपास जो विकसित हो जाती है। मान लीजिए तालाब है और इसके आसपास जो बस्तियां विकसित होती हैं तो उनका आकार कैसा होता है? ये होता है गोलाकार प्रतिरूप। तो ये हो गया क्वेश्चन आपका। अगला है, वे नगर जिनकी आकृति विषम होती है कहलाते हैं अनियोजित नगर। अगला क्वेश्चन, 80 लाख या उससे अधिक जनसंख्या वाले नगरों को क्या कहते हैं? जिन जिन नगरों की जनसंख्या 80 लाख या उससे अधिक है उन्हें हम क्या कहेंगे? विराट नगर या मेगा सिटी। बस्ती किसे कहते हैं? बस्ती मनुष्यों के आवासों के उस संगठित निवास स्थान को कहते हैं जिसमें उनके रहने अथवा प्रयोग करने वाले भवनों तथा उनके आने जाने के लिए बनाए गए रास्तों एवं गलियों को सम्मिलित किया जाता है। आप समझ गए होंगे कि बस्ती क्या है। बस्ती है, पहला इसमें दिया गया मनुष्यों के आवास। कैसे आवास? जो संगठित हो, जो सिस्टमेटिक बने हो और उसमें क्या हो, उनके रहने के लिए जगह हो और प्रयोग करने वाले अन्य भवन जो भवन होते हैं और उन, इसके अलावा आने जाने के लिए जो रास्ते बनाए गए हों और गलियां, इन सब के सम्मिलित स्वरूप को हम क्या कहेंगे? बस्ती। 2001 में विश्व में नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत कितना था? पूरे विश्व में कितना था? 48 प्रतिशत। संसार में अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे पहली मिलियन सिटी कौन सी है? विश्व की पहली मिलियन सिटी है लंदन।
अगला क्वेश्चन, ग्रामीण बस्तियों की मुख्य आर्थिक क्रिया कौन सी है? तो ग्रामीण बस्ती की आर्थिक क्रिया कौन सी है? प्राथमिक क्रिया। ग्रामीण का नाम सुनते ही समझ में आ जाता है कि ऐसे लोग प्राथमिक क्रियाओं से जुड़ी हो, जुड़े होते हैं। और प्रा, प्राथमिक क्रिया क्या है ये आपको पता ही है, कृषि कार्य और उससे संबंधित किए जाने वाले कार्य जैसे कि कृषि करना, पशुपालन, लकड़ी काटना और इसके अलावा मत्स्य पालना, तो ये सब किसमें आते हैं? प्राथमिक कार्य में। और प्राथमिक कार्यों से जुड़े हुए जो लोग हैं वे किस बस्ती के का प्रतिनिधित्व करते हैं? ग्रामीण बस्ती का। अगला क्वेश्चन है, सन नगर का प्रयोग सबसे पहले कब व किसने किया? तो इसका प्रयोग किया था 1915 में पैट्रिक गिडीज ने। विश्व नगरी की उत्पत्ति किस शब्द से हुई? इस शब्द शब्द का प्रयोग सबसे पहले कब हुआ, किसने किया? तो विश्व नगरी की उत्पत्ति यूनानी शब्द मेगालोपोलिस से हुई। इसका प्रयोग सबसे पहले उन्नीस सौ सत्तावन में जीन गोटेमन ने किया। प्रतिशत नगरीय जनसंख्या वाले देश का नाम बताइए। तो 100 प्रतिशत जहाँ की नगरीय जनसंख्या है उस देश का नाम क्या है? सिंगापुर। बच्चों सिंगापुर में जो जनसंख्या है वह हंड्रेड परसेंट अर्बन पॉपुलेशन से संबंधित है, जहाँ की 100 के 100 प्रतिशत जनसंख्या क्या है, नगरों में निवास करती है। अगला क्वेश्चन, विश्व के किन्हीं दो नियोजित नगरों के नाम लिखिए। कैनबरा, अदीस अबाबा और ह्यूस्टन। ये कैसे नगर है जो बिल्कुल नियोजित नगर बसे हुए हैं। विश्व का पहला मेगा सिटी कौन सा है? न्यूयॉर्क। मेगा सिटी पूरे विश्व का पहला कौन सा बसा है? न्यूयॉर्क है। अगला क्वेश्चन, विश्व की ग्रामीण बस्तियों की किन्हीं तीन विशेषताओं को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। तो किन्हीं तीन विशेषताएँ बतानी हमें ग्रामीण बस्तियों की। पहला है, ग्रामीण बस्ती अधिक निकटता से भूमि तथा प्रकृति से जुड़ी होती हैं। ग्रामीण का तात्पर्य मैंने पहले बताया है कि प्राथमिक क्रियाओं से जुड़े होते हैं, जिनका संबंध किससे होता है? भूमि और प्रकृति से। अगला है, यहाँ के निवासी अधिकतर प्राथमिक गतिविधियों में लगे होते हैं, जैसे कृषि, पशुपालन, मछली पकड़ना आदि। अगला पॉइंट है, ग्रामीण बस्तियाँ जल स्रोतों जैसे नदियों, झीलों एवं झरनों के समीप स्थित होती हैं। ग्रामीण बस्तियों का आकार अपेक्षाकृत छोटा होता है तथा वहाँ वह वहाँ बस बसती है जहाँ की भूमि कृषि कार्य के लिए उपयुक्त व उपजाऊ होती है। भाई इसमें यह बताया गया है कि ग्रामीण बस्तियाँ वहीं रहना प्रेफर करेंगी जहाँ उनके लिए कृषि युक्त भूमि होगी और वह कैसी होगी, उपजाऊ होगी, क्योंकि ये प्राथमिक क्रिया में लगे होते हैं और यही इनका जीविका और जीवन यापन का साधन होता है। तो सबसे पहले ये वही देखेंगे प्राथमिक कार्य में कि उनके लिए जहाँ वो रहना चाहते हैं वहाँ पर उपयुक्त कृषि योग्य भूमि है और उपजाऊ है या नहीं। तो ये उनकी होगी ग्रामीण बस्तियों की विशेषताएं। उसके बाद है ग्रामीण बस्ती किसे कहते हैं, नियोजित बस्तियों की दो विशेषताएं। अब ग्रामीण बस्ती मानव के उस अधिवास को कहते हैं जो प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से भूमि से जुड़ी हुई होती है। वहाँ के अधिकतर निवासी प्राथमिक गतिविधियों में लगे होते हैं, जैसे कृषि, पशुपालन, मत्स्यन आदि। इसकी नियोजित बस्तियों के प्रमुख विशेषताएं हैं। ये बस्तियां सरकार द्वारा ग्रामवासियों की अधिकृत भूमि पर बसाई गई जाती हैं। ऐसी बस्तियों में सरकार द्वारा अधिकृत भूमि पर निवासियों को सभी प्रकार की आधारभूत सुविधाएं प्रदान की जाती हैं, जैसे आवास, पानी, बिजली, सीवर एवं सड़कें। बच्चों, ये वे बस्तियां हैं जहां पर सरकार वहां के लोगों की जगह पर ही उनके लिए आवास की व्यवस्था करती है और वहां पर उनके रहने के लिए आवास के साथ साथ जो आधारभूत आवश्यकताएं हैं, जैसे ये आवास, पानी, बिजली, सीवर, सड़कें, तो इन सब की व्यवस्था सरकार के द्वारा की जाती है। और ये कैसी है? नियोजित बस्तियां। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, बस्तियों के वर्गीकरण के क्या आधार हैं? बस्तियों के आधार हमें बताने हैं। व्यवसाय तथा जनसंख्या के आधार पर बस्तियों को ग्रामीण तथा नगरीय बस्तियों में वर्गीकृत किया गया है। ग्रामीण बस्तियों का वर्गीकरण उनकी स्थिति, कार्य तथा आकृति के आधार पर किया जाता है। नगरीय बस्तियों का वर्गीकरण उनकी जनसंख्या, व्यावसायिक संरचना, प्रशासनिक व्यवस्था, अवस्थित एवं आकृति के आधार पर किया जाता है। इसमें देखिए कहा गया है कि जो बस्तियां हैं, जो मानव आवास है, उनके वर्गीकरण का आधार क्या है। तो जनसंख्या और व्यवसाय के आधार पर दो आधार हैं, एक तो व्यवसाय और दूसरा है जनसंख्या। तो व्यवसाय के आधार पर आपने देखा ऊपर बताया गया है कि प्राथमिक व्यवसाय, प्राथमिक कृषि कार्यों से जो लोग जुड़े हैं उसको कहा, क्या कहा जाए, ग्रामीण बस्तियां। जो तृतीय, द्वितीय एवं तृतीय कार्यों से जुड़े हुए लोग हैं उन बस्तियों में रहने वाले जो लोग हैं वो क्या कहलाए, नगरीय बस्ती के लोग। तो इस प्रकार से व्यवसाय के आधार पर वर्गीकरण हो जाता है। ग्रामीण बस्तियों की का वर्गीकरण उनकी स्थिति, कार्य और आकृति के आधार पर किया जाता है। जबकि देखिए नगरीय बस्तियों का वर्गीकरण उनकी जनसंख्या, व्यावसायिक संरचना, प्रशासनिक व्यवस्था, अवस्थित आकृति के आधार पर किया जाता है। आइए आगे चलते हैं। विश्व के विकासशील देशों की ग्रामीण बस्तियों की छह समस्याओं का वर्णन करें। विकासशील देश, भारत जैसे देशों में जो ग्रामीण क्षेत्र हैं, ग्रामीण बस्तियां हैं, इनकी क्या छह समस्याएं हैं। तो पहली समस्या क्या है?
देखिए, जल जनित बीमारियाँ जैसे हैजा, पीलिया आदि सामान्य समस्या है। ये विकासशील देशों में जो ग्रामीण बस्तियाँ हैं इनकी समस्या पहली है जल जनित बीमारियाँ। दूसरा है दक्षिण एशिया के देश प्रायः बाढ़ एवं सूखे से ग्रस्त रहते हैं, ये भी बहुत बड़ी समस्या है ग्रामीण क्षेत्रों की। अगला है सिंचाई सुविधाओं का अभाव होने से कृषि कार्य प्रभावित होता है। सिंचाई सुविधा अगर जहाँ पर है तो वहाँ की कृषि करना संभव हो जाता है और अदरवाइज ऐसे क्षेत्रों में कृषि अगर हो रही जहाँ सिंचाई की सुविधा नहीं है तो भारत का जो कृषक है आज भी उसके पास उतनी सुविधाएँ नहीं है जिनकी सहायता से अपना कृषक अपना कार्य खेती से संबंधित बड़ी आसानी से और सुविधापूर्वक कर सके। तो ऐसी समस्या क्षेत्र में उनके लिए बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो जाती है जहाँ पर सिंचाई का अभाव है। फिर है कच्ची सड़कें एवं आधुनिक संचार के साधनों का अभाव उनके विकास मार्ग में बाधा है। अभी भी गांव कुछ ऐसे हैं जहां पर सड़कें कच्ची हैं और ये जो कम्युनिकेशन के साधन हैं, संचार के साधन हैं, इनका अभी भी अभाव है, जिसके कारण उन्हें जो विकास की जानकारी होती है वो पूरी तरह से और सही समय पर ना होने के कारण उनका विकास नहीं हो पाता है। विशाल ग्रामीण जनसंख्या के लिए स्वास्थ्य एवं शिक्षा संबंधी पर्याप्त सुविधाओं का अभाव। बच्चों, जो मैंने मूलभूत आधारभूत जो समस्याएं बताई थी उनका अभी भी ग्रामीण क्षेत्रों में पर्याप्त रूप से सुविधाएं सुविधाओं का अभाव है, जिसकी वजह से उनका विकास नहीं हो पाता है और इन सुविधाओं को प्राप्त करने के लिए ही ग्रामीण जनता कहाँ जाती है, नगरीय क्षेत्रों में। उसके बाद अगला पॉइंट है विकास के लिए अपेक्षित आधारभूत अवसंरचना का सदैव आधार अभाव रहता है। आइए आगे चलते हैं। मलिन बस्तियाँ, स्लम बस्तियाँ जो होती हैं उनकी विशेषताएं क्या है देखिए। तो स्लम बस्तियाँ आपने नाम भी सुना है, देखा भी है, समझा भी है, तो हमें उनके बारे में जानना है क्या है। गंदी बस्तियों में झुग्गी बस्तियाँ, गंदी बस्तियाँ, झोपड़पट्टी तथा पटरियों के किनारे बने ढांचे होते हैं। बच्चों, आपने देखा होगा अपने एरिया में कहीं ना कहीं ये स्लम एरिया जो होते हैं उनमें क्या होता है, उनके झुग्गी बस्तियाँ होती हैं, झुग्गी बनाकर रहते हैं और झोपड़पट्टी होती है और ये कहाँ पटरियों के किनारे अपना जीवन यापन कर रहे होते हैं। तो ये क्या कहलाएंगे, स्लम एरिया, स्लम एरिया की बस्तियाँ। अगला है इनमें वे लोग रहते हैं जहाँ ग्रामीण क्षेत्रों से नगरीय क्षेत्रों में आजीविका के खोज में प्रवासित होने के लिए विवश होना पड़ता है। ये लोग ग्रामीण क्षेत्र से नगर में जाने के लिए वहाँ प्रवास करना करने के लिए विवश हो जाते हैं, वहाँ रहने के लिए विवश हो जाते हैं। उसके बाद है गंदी बस्तियों में जीर्ण शीर्ण मकान, स्वास्थ्य की निम्न स्तरीय सुविधा, खुली हवा का अभाव, पेयजल की कमी, प्रकाश तथा शौच जैसी आधारभूत आवश्यक सुविधाओं का अभाव होता है।
बिल्कुल सिंपल सा सेंटेंस आप समझ गए होंगे कि ये जो बस्तियाँ हैं इनके मकान आप आपको बता ही दिया कि कैसे होती है। ये झुग्गी झोपड़ियाँ, झुग्गी झोपड़ी होती हैं, झोपड़पट्टी से बनी होती है इनके मकान। और क्या होता है, स्वास्थ्य जो सुविधाएँ हैं, चिकित्सा सुविधाएँ बिल्कुल लो स्टैंडर्ड की होती हैं। इनमें खुली हवा का अभाव, खुली हवा बिल्कुल कंजस्टेड एरिया में ये लोग रहते हैं, गंदे जगहों पे रहते हैं, खुली नालियाँ, बिल्कुल कूड़े का ढेर लगा हुआ। और क्या, पेयजल की कमी। आपने देखा होगा कोई एक सप्लाई का नल कहीं लगा होगा, उसी में लोग लाइन लगा के खड़े रहते हैं, कोई डिब्बा लिए, कोई घड़ा लिए, कोई बाल्टी लिए। तो स्वच्छ पेयजल का अभाव है। और पेयजल का अगर अभाव है स्वच्छ जल का, तो वहाँ पर उससे जुड़ी समस्याएँ भी बिल्कुल महामारी की तरह फैलती हैं। तो यह स्लम एरिया की बहुत बड़ी समस्या है। उसके बाद प्रकाश, लाइटिंग की अच्छी व्यवस्था नहीं होती है। इनके पास बिजली के नाम पर कहीं एक छोटा सा तार लगा के मेन लाइन से खींच लेते हैं, एक लाइट जल रही है। और शौच जैसी आधारभूत आवश्यक सुविधाओं का अभाव होता है, शौच के लिए इनके पास उचित व्यवस्था नहीं होती है। तो ये पूरा बहुत बड़ी समस्या है हमारे देश के लिए भी, हमारे क्षेत्र के लिए भी। गंदी बस्तियों की अधिकांश जनसंख्या नगरीय अर्थव्यवस्था के असंगठित क्षेत्र में कम वेतन और अधिक जोखिम जोखिम भरे कार्यों में लगी रहती है। बच्चों ये कहाँ जाते हैं? नगरीय क्षेत्रों में अपना जीवन यापन के लिए कोई छोटा मोटा काम मिल जाए तो ये कैसे क्षेत्र में काम करते हैं? असंगठित क्षेत्र में। उन्हें यहाँ पर क्या मिलता है? कम वेतन मिलता है। जहाँ जितना काम करते हैं वहाँ एक तरह से असंगठित क्षेत्र में शोषण ही होता है। असंगठित क्षेत्र क्या होता है? जहाँ पर उनका जो है कोई काम करने के घंटे निश्चित नहीं होते हैं और उनका कोई वेतन निर्धारित नहीं होता, कोई छुट्टी निर्धारित नहीं होती। तो इस तरह से एक प्रकार से यहाँ पर लगे हुए इन मजदूरों का शोषण किया जाता है। और ये क्या करते हैं? अधिक जोखिम भरे, अधिक रिस्क वाले कार्य में लगे होते हैं। मजबूरी होती है क्योंकि इन्हें अपना थोड़े बहुत पैसे कमा करके अपना जीवन यापन और अपने परिवार का पालन पोषण करना इनकी मजबूरी होती है। अगला पॉइंट है बच्चों, गंदी बस्तियों के लोग अल्प पोषित होते हैं तथा होते हैं, जिसके कारण इनमें विभिन्न रोगों और बीमारियों की संभावना बनी रहती है। यहाँ पर आग लगने की लगने की घटनाएँ अधिक होती हैं। तो इसमें क्या कह रहे हैं, लोग अल्प पोषित, कुपोषण के शिकार होते हैं। इन्हें संतुलित भोजन नहीं मिलता, पूरा पोषण नहीं मिलता है। पोषण क्यों मिलेगा जब इनके पास रोजी रोटी के साधन नहीं है, इनके पास आजीविका का कोई उपाय नहीं है। तो जब पैसे नहीं है और इनका लाइफ स्टैंडर्ड बिल्कुल लो क्वालिटी का है, तो इनके पास इनका जो जीवन है, जो पोषण अल्प होगा ही। और विभिन्न रोगों की समस्या इनके सामने रहती हैं, महामारी की तरह फैलती हैं। और यहाँ आग लगने की घटना, आग लगने की घटना दो प्रकार से है, तो बिजली शॉर्ट सर्किट से, या फिर जो लोग चूल्हे पर खाना बनाते हैं वो थोड़ी सी जगह में खाना बना रहे हैं, थोड़ी सी जगह में रह रहे हैं, और छोटे बच्चे कहीं आपने देखा हो गाँव के क्षेत्रों में या लकड़ी में आग लगा कर इधर उधर घूमते फिरते, तो नासमझ होने के कारण कहीं का कहीं लकड़ी फेंक देते हैं और आग लगने की भयंकर समस्याएँ इन एरिया में रहती है।
अगला पॉइंट है बच्चों, गंदी बस्तियों में गरीबी उन्हें नशीली दवाओं, शराब, अपराध, गुंडागर्दी, पलायन, उदासीनता और अंततः सामाजिक बहिष्कार की ओर धकेलती है। ये हमारे समाज के लिए बहुत बड़ा अभिशाप है कि इन बस्तियों में जो गरीबी है और यह गरीबी उन क्षेत्रों में रहने वाले युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए, छोटे बच्चों या बड़े किसी भी आयु वर्ग को ले लीजिए, ये लोग जब इनके पास आधारभूत आवश्यकताएं नहीं होंगी, मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं होगी, तो उनकी वजह से ये किधर की तरफ अग्रसर होंगे, नशीली दवाओं का सेवन करें, ड्रग्स सेवन करेंगे, शराब का सेवन करने लगेंगे। और जब इनकी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं होगी तो ये अपराधी प्रवृत्ति के होंगे और पलायन करेंगे एक क्षेत्र से दूसरे ते, उदासीनता, डिप्रेशन में आ जाते हैं और अंततः क्या होता है, इनका सामाजिक बहिष्कार हो जाता है। तो ये था स्लम एरिया की विशेषताएं या समस्याएं आप कह लीजिए, बहुत बड़ी समस्या है। अगला क्वेश्चन है, विश्व की प्रथम नगरीय बस्ती कौन सी थी जिसकी जनसंख्या 1810 में 10 लाख थी? विकासशील देशों में नगरीय बस्तियों की प्रमुख चार समस्याओं का विवेचना कीजिए। देखिए क्वेश्चन है, प्रथम नगरीय बस्ती कौन सी थी और विकासशील देशों में नगरीय बस्तियों की समस्याएं। तो पहली नगरीय बस्ती 1810 में कौन सी थी, इसकी जनसंख्या 10 लाख थी, आंसर है लंदन। अब आइए देखें विकासशील देशों में जो नगरीय बस्तियां हैं इनकी समस्याएं। तो किन्हीं चार समस्याएं हमें देनी है। पहला है, विकासशील देशों में अधिकतर शहर अनियोजित होते हैं। जो नगर बसे होते हैं विकासशील देशों में, इनकी जो रचना है वो कैसी होती है, अनियोजित। विकासशील देशों में शहर अनियोजित हैं, अतः शहरों में आने वाले व्यक्ति अत्यंत भीड़ की स्थिति पैदा कर देते हैं। विकासशील देशों में आधुनिक शहरों में आवास की कमी, बहुमंजिले मकान, गंदी बस्तियों की वृद्धि प्रमुख विशेषताएं होती हैं। आर्थिक समस्याएं। आर्थिक समस्या के अंतर्गत विश्व के विकासशील देशों में ग्रामीण व छोटे नगरीय क्षेत्रों में रोजगार के घटते अवसरों के कारण जनसंख्या का शहरों की ओर पलायन हो रहा है। नगरों में बड़ी संख्या में प्रवासी जनसंख्या के कारण अकुशल और अर्धकुशल श्रमिकों का जमावड़ा हो रहा है, जबकि इन क्षेत्रों में जनसंख्या पहले से ही चरम पर होती है। ये जो आर्थिक समस्या लिए हुए क्षेत्र होते हैं, यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्र से लोग नगरीय क्षेत्रों में आते हैं अपने कुछ ना कुछ व्यवसाय करने के लिए, और वो व्यवसाय कैसे, किस प्रकार के होते हैं, यहाँ पर आने वाले मजदूर कैसे होते हैं, अकुशल होते हैं, अनट्रेंड होते हैं, और ये वहाँ से पहले ही अधिक बसी हुई जनसंख्या का और भीड़ का हिस्सा बनते हैं। अगला पॉइंट है सामाजिक सांस्कृतिक समस्याएं। उपलब्ध शिक्षा और स्वास्थ्य संबंधी सुविधाएं गरीब नगरवासियों की पहुंच से बाहर हैं। जो उपलब्ध शिक्षा और ये स्वास्थ्य, ये जो सुविधाएं हैं ये गरीब नगरवासियों की पहुंच से बाहर हैं। रोजगार की कमी और शिक्षा का अभाव अपराधों की वृद्धि दर को और बदतर कर रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्रों से स्थानांतरित जनसंख्या में पुरुषों की अधिकता के कारण नगरों में लिंग अनुपात प्रतिकूल है। जो ग्रामीण क्षेत्रों से नगरों में कैसे लोग आते हैं, पुरुषों की जनसंख्या अधिक होती है, अतः जो सेक्स रेशियो है वो बिल्कुल बहुत अंतर आ जाता है, क्योंकि जो नगर में आने वाले पुरुषों की संख्या की अपेक्षा महिलाओं की संख्या कम होती है, तो इससे जो लिंगानुपात है वो भी बहुत प्रभावित होता है। उसके अलावा पर्यावरण संबंधी समस्याएँ, विकासशील देशों में नगरों की विशाल जनसंख्या भारी मात्रा में जल का उपयोग करती है, परिणाम इसमें असाधारण कमी होती जा रही है। पीने के लिए घरेलू और औद्योगिक उपयोग के लिए नगरों में जल की भारी कमी है। घरों और उद्योगों में पारस्परिक ईंधन के उपयोग से वायु प्रदूषण बढ़ रहा है। जनसंख्या को आवास प्रदान करने के लिए विशाल कंक्रीट ढांचे बनाए जाते हैं जो नगरों को ऊष्म द्वीप में परिवर्तित कर रहे हैं। ऊष्म द्वीप में परिवर्तित करने का तात्पर्य है कि नगरों में आपने देखा है सभी मकान पक्की ईंटों और कंक्रीट से बने होते हैं, तो इनका स्वभाव क्या है? जल्दी गर्म होना स्थल का स्वभाव होता है, जल्दी गर्म होना, जल्दी ठंडे होना। तो ऐसे क्षेत्रों में क्या होता है, जो गर्मी में अधिक गर्म गर्म होने के कारण बहुत ही हमारे पर्यावरण को नुकसानदेह है और इसके अलावा हमारा पर्यावरण हर तरह से प्रभावित होता है। पर्यावरण संबंधी बहुत सी समस्याएँ सामने आ जाती हैं नगरों में। इसके अलावा आगे अगला क्वेश्चन लेते हैं, ग्रामीण बस्ती किसे कहते हैं? संगत बस्तियों व प्रकीर्ण बस्तियों में चार अंतर बताइए। ग्रामीण बस्ती अधिक निकटता से तथा प्रत्यक्ष रूप से भूमि से जुड़ी होती है। यहाँ के निवासी अधिकतर प्राथमिक गतिविधियों में लगे होते हैं। ये मैंने कई बार रिपीट हो चुका, ज़्यादा बताने की शायद आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जैसे कृषि, पशुपालन, मछली पकड़ना प्रमुख व्यवसाय है। बस्तियों का आकार अपेक्षा को छोटा होता है। आगे देखते हैं संगत बस्तियाँ और प्रकीर्ण बस्तियाँ। संगत बस्तियाँ किसे कहते हैं? संगत बस्तियाँ उपजाऊ मैदानों या नदी घाटियों में पाई जाती हैं और प्रकीर्ण बस्तियाँ पर्वतीय या उच्च भूमि एवं शुष्क तथा अर्ध शुष्क मरुस्थलीय भागों में पाई जाती हैं। संगत बस्तियों में मकान एक दूसरे से एक दूसरे से सटे हुए और छोटे होते हैं। यहाँ रहने का स्थान कम होता है, जबकि प्रकीर्ण बस्तियों में मकान एक दूसरे से दूर और प्रायः खेतों के द्वारा एक दूसरे से अलग होते हैं। फिर है संगत बस्तियाँ, यहाँ रहने वाला समुदाय मिलकर रहता है एवं उनके व्यवसाय भी होते हैं। प्रकीर्ण बस्तियों में लोग एकाकी समान जीवन व्यतीत करते हैं।
संगत बस्ती यहाँ के लोगों मुख्य व्यवसाय कृषि संबंधित है। यहाँ विस्तृत कृषि, खेती, पशुपालन, लकड़ी काटना मुख्य व्यवसाय है। ये तो ये दोनों ही आपने देखा बस्तियों के व्यवसाय तो लगभग एक ही है, बस फ़र्क ये है कि संगत बस्तियों में जो लोगों का आवास है वह पास पास होता है, आपस में सटे हुए होते हैं और समुदाय मिलकर रहते हैं और व्यवसाय भी उनके एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। जबकि प्रकीर्ण भूमि में जो बस्तियां हैं ये या तो उच्च भूमि या शुष्क मरुस्थलीय क्षेत्रों में या अर्ध शुष्क मरुस्थलों में रहते हैं और उनके मकान भी एक दूसरे से डिस्टेंस लिए हुए बने होते हैं और इनका जो जीवन है एक समान जीवन रहता है। उसके बाद विश्व के विभिन्न भागों में पाई जाने वाली बस्तियों के पांच प्रमुख प्रतिरूप का वर्णन कीजिए। तो इसमें आपको बता दूं प्रतिरूप और प्रकार में अंतर होता है। प्रकार में आता है कि कौन-कौन से प्रकार की बस्तियां हैं, तो ग्रामीण और नगरीय। प्रतिरूप आता है कि वे किस पैटर्न पर बनी हुई हैं, किस पैटर्न में बसी हुई हैं। तो इनको हम देखते हैं, आप एग्जाम में कंफ्यूज ना हो जाना बच्चों। जो प्रकार है, प्रकार में, प्रकार मतलब टाइप, कितने टाइप की बस्तियां हैं, तो एक तो होगा ग्रामीण और दूसरा होगा नगरीय, ठीक है ना। और जब प्रतिरूप का नंबर आता है, प्रतिरूप का तात्पर्य उनका पैटर्न क्या है, गोलाकार है या रैखिक है या त्रिभुजाकार है या तीर नुमा है, तो ये क्या होगा, ये पैटर्न कहलाता है। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से पांच प्रमुख प्रतिरूप है। पहला है रैखिक प्रतिरूप। ऐसी बस्तियों का विकास सड़कों, नदियों, नहरों, रेल लाइनों के किनारे साथ साथ होता है। रैखिक आप समझ रहे होंगे, ये एक रेखा के सहारे बसे हुए जो मकान होते हैं इनको हम क्या कहलाएंगे, रैखिक प्रतिरूप। इस, इस, इस रेखा के दोनों साइड में जो एक लाइन में बने हुए मकान होते हैं इनको हम क्या कहेंगे, रैखिक प्रतिरूप। दूसरा है आयताकार प्रतिरूप। ऐसी बस्तियों का विकास ऐसे स्थानों पर होता है जहां सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती है। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, मान लीजिए एक सड़क इधर आ रही है, दूसरी इधर आ रही है, तो ये दोनों जो सड़कें एक दूसरे को क्या कर रही हैं, क्रॉस कर रही हैं, और इन्हीं क्रॉस करने वाली सड़कों के चारों ओर ये जो मकान बस जाते हैं इनको हम क्या कहेंगे, आयताकार प्रतिरूप। अगला है वृत्ताकार प्रतिरूप। ऐसी बस्तियां मुख्य रूप से किसी तालाब, झील, हरे भरे मैदान या बाग के चारों ओर विकसित हो जाता है। अक्सर आपने गांव में देखा होगा बच्चों कि कहते हैं कि फला तालाब या फला झील या कोई बहुत बड़ा जो पेड़ होता है उसकी एक विशेष मान्यता रखी जाती है कि इसकी भी बहुत वैल्यू है, ये बहुत प्राचीन समय से चला आ रहा है, इस तालाब के लोग पूजा करते हैं, या झील की या पेड़ की, या इस तरह से बहुत सारे कुछ स्थान होते हैं गाँव में क्षेत्रों में। तो कहते हैं कि इनकी पूजा करते हैं, इनको बचा के रखते हैं। तो लोग क्या करते हैं, उस क्षेत्र से दूर नहीं जाना चाहते। और मान लीजिए कोई तालाब है, ये पवित्र है और इसका पानी जो है बहुत सारी बीमारियों को दूर करता है, तो लोग क्या करेंगे, गांव के क्षेत्र के लोग इस तालाब से दूर नहीं जाना चाहेंगे, वे इसके आसपास ही अपने मकानों को बना लेंगे। तो आसपास जो बने मकान हुए हैं तो उनका आकार कैसा हो जाएगा? वृत्ताकार या गोलाकार। आगे है तारक प्रतिरूप। तारक प्रतिरूप किसे कहते हैं? कभी-कभी कई सड़क मार्ग विभिन्न दिशाओं से आकर एक बिंदु पर मिलते हैं। ऐसे स्थानों पर बसे गांव में दिशाओं से कई दिशाओं से आने वाली सड़कों के किनारे मकान बने होते हैं, वहाँ तारे के आकार की बस्तियाँ बन जाती हैं। उसके बाद है टी आकृति प्रतिरूप। टी आकृति क्या है? ऐसी बस्तियाँ वहाँ विकसित होती हैं जहाँ कोई सड़क मुख्य सड़क से आकर मिलती है, वहीं समाप्त हो जाती है। ऐसे स्थानों पर सड़कों के किनारे बने मकानों से टी आकृति की बस्ती विकसित होती है। बच्चों मान लीजिए सपोज कीजिए ये मुख्य सड़क है और कोई एक सड़क इधर से आकर के मिल रही है और यहीं पर ख़त्म हो रही है, तो इन सड़कों के आसपास जो मकान बने होते हैं उनका आकार कैसा हो जाएगा? टी प्रतिरूप में हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ग्रामीण बस्तियां किन्हें कहते हैं? ग्रामीण बस्तियों की स्थिति को प्रभावित करने वाली चार प्रमुख भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन कीजिए। तो इसमें हमें क्या बताना है? ग्रामीण बस्तियों के बारे में बताना है और इनको जो प्रभावित करने वाली भौगोलिक परिस्थितियां हैं उनके बारे में। ग्रामीण बस्तियों का भूमि से गहरा या प्रत्यक्ष संबंध है। यहाँ के निवासी अधिकतर प्राथमिक गतिविधियों में लगे होते हैं, जैसे कृषि, पशुपालन, मछली पकड़ना आदि इनके मुख्य व्यवसाय हैं। इनकी बस्तियों का आकार अपेक्षाकृत छोटा होता है। ग्रामीण बस्तियों को प्रभावित करने वाले जो भौगोलिक कारण है उनमें पहला है जल आपूर्ति। साधारणतः ग्रामीण बस्तियां जल स्रोत या जलराशियों जैसे नदियों, झीलों, झरनों आदि के समीप होते हैं। कभी-कभी पानी की आवश्यकता लोगों को असुविधाजनक स्थानों जैसे दलदल से घिरे द्वीपों अथवा नदी किनारे के निचले क्षेत्रों में बसने के लिए प्रेरित करती है। बच्चों गांव में क्या होता है, पानी की अधिकांशतः जो है आपने देखा आपूर्ति में बाधा रहती है, तो लोग ऐसे क्षेत्रों का चुनाव करते हैं जो कि पानी के आसपास और नदी का किनारा हो, है ना, दलदल का किनारा हो, जहाँ की उन्हें नमी और पानी की उपलब्धता मिली रहे। अगला है भूमि। मनुष्य बसने के लिए उस जगह का चुनाव करता है जहाँ की भूमि कृषि कार्य के लिए उपयुक्त हो और उपजाऊ हो। तो मैं क्योंकि प्रारंभिक आदिवासी उपजाऊ समतल क्षेत्रों में बसते हैं। दक्षिण पूर्वी एशिया में रहने वाले लोग नदी घाटियों के लिए निम्न भाग एवं तटवर्ती मैदानों के निकटवर्ती बस्तियां बसाते हैं जो चावल की कृषि के लिए सहायक है। उसके बाद उच्च भूमि के क्षेत्र। मानव ने अपने निवास हेतु ऊंचे क्षेत्रों को इसलिए चुना ताकि वहां पर बाढ़ के समय होने वाली क्षति से बचा जा सके।
एवं मकान व जीवन सुरक्षित रह सके। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में दलदली क्षेत्रों के निकट लोग अपने मकान स्तंभों पर बनाते हैं, जिससे कि बाढ़ और कीड़ों मकोड़ों से बचा जा सके। बहुत सीधा सा सिंपल सा पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। अगला है गृह निर्माण सामग्री। लोगों ने ग्रामीण बस्तियों को बसाने के लिए उन स्थानों को चुना जहां गृह निर्माण सामग्री आसानी से उपलब्ध थी, जैसे लकड़ी तथा पत्थर आदि। चीन के लोएस क्षेत्र में वहाँ के निवासी कंदराओं में मकान बनाते थे एवं अफ्रीका के सवाना प्रदेश में कच्ची ईंटों के मकान बनाते थे। तो ये लोग ऐसे क्षेत्रों में रहना पसंद करते हैं, ऐसे क्षेत्रों में अपने मकान बनाना पसंद करते हैं जहाँ पर उनको घर बनाने के लिए आवश्यक सामग्री उपलब्ध हो सके। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है नगरीय बस्ती किसे कहते हैं? विश्व की प्रथम नगरीय बस्ती किसको कहा गया? और किसी बस्ती को नगरीय बस्ती निर्धारित करने के लिए विभिन्न देशों द्वारा प्रयुक्त मापदंडों की विवेचना करिए। तो सबसे पहले दे, देखते हैं नगरीय बस्ती क्या है। नगरीय बस्ती वह बस्ती है जिसके निवासियों का मुख्य व्यवसाय द्वितीयक, तृतीयक एवं चतुर्थक क्रियाओं से संबंधित होता है। आपने देखा ग्रामीण जो बस्ती है किससे संबंधित है? प्राथमिक क्रिया कृषि कार्यों से। और जबकि जो नगरीय बस्तियां हैं किससे संबंधित? द्वितीयक। द्वितीयक का तात्पर्य जो प्राथमिक क्षेत्र से प्राप्त उत्पाद को उद्योगों में के माध्यम से रूप परिवर्तित करके उनकी गुणवत्ता में परिवर्तन करके उनको नया स्वरूप प्रदान करके और उनका मूल्य बढ़ जाता है ऐसे उससे कार्यों से, तो ये क्या कहलाएंगे? द्वितीयक विनिर्माण उद्योग भी कहलाएंगे, द्वितीयक कार्य भी कहलाएंगे। और तृतीयक और चतुर्थक वस्तु एवं सेवाओं का जो हमें प्राप्त होती है वो किस में आती हैं? तृतीयक एवं चतुर्थक में। तो ऐसे कार्यों में लगे हुए लोग किसमें कह रहेंगे? नगरीय बस्ती में। तो विश्व की प्रथम नगरीय बस्ती कौन सी है? लंदन है। इसका आंसर ये हो गया। अब हमें आंसर देना है किस बस्ती को नगरीय बस्ती निर्धारित करने के लिए मुख्य मापदंड कौन-कौन से हैं। तो पहला मापदंड है किसी क्षेत्र की जनसंख्या को अगर हमें नगरीय बस्ती कहना है तो उसके लिए हमें पहला मापदंड ये होगा जनसंख्या का आकार। नगरीय क्षेत्रों को परिभाषित करने के लिए अधिकतर देशों में देशों ने इसी मापदंड को आधार बनाया है। नगरीय क्षेत्र की श्रेणी के लिए जनसंख्या के आकार की निचली सीमा कोलंबिया में 1500, अर्जेंटीना एवं पुर्तगाल में 2000, संयुक्त राज्य अमेरिका, थाईलैंड में 2500, भारत में 5000 और जापान में 30,000 व्यक्ति है। इसका तात्पर्य यह है कि अगर विभिन्न देशों में जनसंख्या के आकार को भी अलग-अलग रूप में मापा गया है कि कोलंबिया में 1500 अगर लोगों की संख्या है तो वो किस में आएगा? नगरीय क्षेत्र में। और अर्जेंटीना, पुर्तगाल में 2000 लोगों की जनसंख्या पर उसे नगरीय बस्ती घोषित किया जाएगा। यूएसए में और थाईलैंड में ढाई हज़ार, भारत में पाँच हज़ार और जापान में कितने? तीस हज़ार व्यक्तियों की संख्या पर उस क्षेत्र को हम नगरीय बस्तियों की श्रेणी में घोषित करेंगे या रखेंगे।
आगे है व्यावसायिक संरचना। जनसंख्या के अतिरिक्त व्यावसायिक गतिविधियों को भी नगरीय बस्तियों का मापदंड माना जाता है। इटली में उस बस्ती को नगरीय बस्ती कहा जाता है जिसकी 50 प्रतिशत उत्पादक जनसंख्या गैर कृषि कार्य में लगी हो और भारत में यह मापदंड 75 प्रतिशत है। ये तो हो गया व्यावसायिक संरचना की दृष्टि से। उसके बाद है प्रशासन। कुछ देशों में प्रशासनिक ढांचे को इसका मापदंड माना जाता है। भारत में किसी भी आकार की बस्ती को नगरीय बस्ती में वर्गीकृत किया जाता है यदि वहाँ नगर पालिका, छावनी बोर्ड, अधिसूचित नगर क्षेत्र हो। इसी प्रकार लैटिन अमेरिका के देशों के देश ब्राज़ील एवं बोलिविया में जनसंख्या आकार का ध्यान न रखते हुए किसी भी प्रशासनिक नहीं रखते हुए किसी भी प्रशासनिक केंद्र को नगरीय केंद्र माना जाता है। तो आपने देखा विभिन्न देशों में अलग अलग मापदंड है जनसंख्या के नगरीय और ग्रामीण घोषित करने में। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, आकार, उपलब्ध सुविधा व उनके द्वारा संपन्न किए गए कार्यों के आधार पर नगरीय बस्ती का वर्गीकरण कीजिए। तो नगरीय बस्ती का वर्गीकरण करना है तो पहले देखते हैं नगर किसे कहते हैं। नगर निर्माण, खुदरा एवं थोक व्यापार व व्यावसायिक सेवाओं के केंद्र के रूप में जाने जाते हैं। दूसरा है शहर किसे कहते हैं। प्रमुख वित्तीय संस्थान, प्रादेशिक प्रशासनिक कार्यालय व यातायात के केंद्र होते हैं। दस लाख से अधिक जनसंख्या होने पर मिलियन सिटी कहा जाता है। फिर है संनगर। संनगर का तात्पर्य है अलग अलग नगरों या शहरों के आपस में मिल जाने से एक विशाल नगरीय संनगर बनता है। संनगर का मतलब बिल्कुल सटे हुए आपस में क्षेत्र, जब एक क्षेत्र कोई मिलकर बनता है तो क्या कहलाएगा? संनगर। जैसे greater London, Manchester, Chicago, Tokyo और बृहत मुंबई। इसके बाद है विश्व नगरी। यह बड़ा महानगर प्रदेश होता है जिसमें सन नगरों का समूह होता है। बोस्टन व वाशिंगटन इसके अच्छे उदाहरण हैं। और नेक्स्ट है मिलियन सिटी क्या है? एक मिलियन सिटी से अधिक जनसंख्या वाले शहर मिलियन सिटी कहलाते हैं। 1800 में लंदन सबसे पहला मिलियन सिटी बना और विश्व में 438 मिलियन सिटी हैं। तो ये तो था बच्चों मानव बस्ती अध्याय लेसन टेन जो आपका भूगोल पार्ट वन का लास्ट चैप्टर है। इसके वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए। और मैं आपको फिर बता दूं, इसका जो मेन बिंदु थे इस लेसन के वो मैंने इसके पहले वीडियो में बनाकर आपको डाल दिया है। और बच्चों अब आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें, जिससे कि हर स्टडी मटेरियल की सूचना आप तक तुरंत पहुंच जाए, आप तक इन्फॉर्मेशन तुरंत पहुंच जाए। तो बच्चों अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, take care.